हेलो दोस्तों, good morning to all of you. आइए, जो जारी किया है बीपीएससी सिलेबस सरकार के द्वारा अभी जारी हुआ है कि नहीं हुआ है, इसका सही से अभी जांच पड़ताल नहीं हुआ, लेकिन अगर हुआ भी है तो किन चीज़ों पे वो चर्चा कर रहा है, कैसे एग्ज़ाम लेगा, कैसे कंडक्ट कराएगा एग्ज़ाम, बीपीएससी के अगर थ्रू ले भी रहा है तो क्या बोला है उस चीज़ में, आप यहाँ पे आके समझ लीजिए अगर आपको समझ में नहीं आया है तो। देखिए क्या बोल रहा है बीपीएससी, 7th phase का जो एग्ज़ाम होना है वो पहले तो ये चर्चा नहीं था, लेकिन अब कह रहा है कि पेपर 1 और पेपर 2 जैसे बीपीएससी का नियम ही है, दो एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो दो एग्ज़ाम के नाम पे आपको क्या करना है, डरना नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम ले तो सही टाइम पे, ठीक है। डरना है कि एक प्राइमरी शिक्षक के लिए ये सब कुछ ज़्यादा फास्ट हो जा रहा है, तो फास्ट हो रहा है तो क्या आप तैयारी करके इसे नहीं हासिल कर सकते हो? कर सकते हो, लेकिन इसके लेवल का, जैसे ये एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहा है उतना उस लेवल का आपकी फैसिलिटी होनी चाहिए। तो चलो वो तो मैटर सरकार की है, वो सरकार समझेगी और सरकार ने क्या-क्या जारी किया, क्या बोल रहा है। यहाँ पे देखिए, पेपर फर्स्ट वो लेने की बात कर रहा है 100 मार्क्स का, जिसमें 25 एंड 75 में कैटेगराइज किया गया है। अब ये 25 और 75 क्या है, और हाँ वीडियो को स्किप करके नहीं देखिएगा, अंत तक देखिएगा, पूरा डिटेल समझ में आ जाएगा आपको, और आप उसी तरीके से तैयारी भी कीजिएगा, नहीं तो आप वो टीचिंग मेथड करते रह जाइएगा, आपका निकल जाएगा एग्ज़ाम। देखिए छूट जाएगा, नहीं निकलेगा। तो आइए समझ लीजिए इसको, 25 एंड 75, 25 मार्क्स का इंग्लिश होगा, 75 मार्क्स का आपका लैंग्वेज होगा। जो भी आपका लैंग्वेज, मान लीजिए जैसे मैं एग्जांपल के लिए लिया हूँ हिंदी, उर्दू, संस्कृत, बंगला, जो भी है, तो आपका लैंग्वेज हो जाएगा। इसकी जो अर्हता है, इसमें जो मार्क्स आपको लाना है, ये आपकी क्वालिफाइंग मार्क्स है, ये आपके मेरिट से नहीं जुड़ेगा। मतलब ये आपके मेरिटियल मार्क्स, जो आप मेरिट के लिए मार्क्स लाते हो उसके लिए नहीं है, ये आपका सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स है, यानी आपको इसमें क्वालिफाई कर जाना है, तब आप पेपर सेकंड में आइएगा। तो जब ये क्वालिफाई हिंदी है नहीं, इंग्लिश है 25 नंबर का ये, तो 30 नंबर नहीं आएगा तो धिरकारना है, तो 30 नंबर तो आ ही जाएगा, 30%, 30 नंबर कह रहे हैं, 30%। अब देखिए पेपर सेकंड की जो बात कह रहा है, 1 टू 5 वालों के लिए और 6 टू 10 वालों के लिए, इसमें थोड़ा सा चेंजिंग है। इसमें क्या चेंजिंग है और गवर्नमेंट ने क्या चेंज कर रखा है, इसमें कह रही है गवर्नमेंट कि मैं 150 का एग्ज़ाम लूँगा, और वो भी कितने समय तक, मात्र 2 घंटे।
ये थोड़ा टाइम कम है। क्यों क्यों टाइम कम पड़ेगा मैं बता रहा हूँ, और मैं सिलेबस जारी हुआ है तो पढ़ाऊँगा भी। मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस कम से कम समय में कैसे बनाया जाता है। अब आपको जैसे एसएससी, सीजीएल, ओजीएल के एग्जाम देते हैं ना बैंकिंग, वैसे, लेकिन उतने अच्छे लेवल का आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लो लेवल का ही रहेगा। तो यहाँ देखिए 150 अंक निर्धारित हुआ है टू आवर्स के लिए। टू आवर्स में ही आपको ये एग्ज़ाम देना होगा। सारे प्रश्न आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। रहा बात कि कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं कि निगेटिव मार्किंग होगा, तो निगेटिव मार्किंग भी होगा तो बहुत कम, उतना नहीं जितना होना चाहिए। अब ये देख लिया जाएगा। तो ये 150 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा जिसमें आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा। मैथ्स, रीजनिंग, ये तो कंपलसरी है, नेसेसरी कर देगा ये मैथ, रीजनिंग। और यहाँ एक जीए लिखता, मैं इसको जीके जीएस ना लिख के क्या लिखता, जीए, जनरल अवेयरेंस। तो जीए ना लिख करके जीके जीएस लिखा। तो इसमें आपसे इस कैटेगरी में आपसे बहुत कुछ पूछा जा सकता है। ज्योग्राफी पूछा जा सकता है, साइंस, जीएस तो लिख दिया हूँ, जीके यानी साइंस भी पूछा जा सकता है, आपसे हिस्ट्री भी पूछा जा सकता है, आपसे पॉलिटी भी पूछा जा सकता है, आपसे इकोनॉमिक्स भी पूछा जा सकता है। तो आप इन चीज़ों की तैयारी अभी से ही शुरू कर दीजिए। गवर्नमेंट क्या करेगा क्या नहीं, आप तैयारी शुरू कर दीजिए। इसका, इसका, इसका। रहा बात कि वन टू फाइव में टीएम होना चाहिए, टीचिंग मेथड होना चाहिए, लेकिन ये आपके दिमाग से आइए, आईपीएस का दिमाग नहीं ना चलता है, और आपके हल्ला करने से कुछ नहीं ना होने वाला है। जब सरकार अपना मनमानी कर रहा है तो करने दीजिए, आप एग्ज़ाम दीजिए, आपका काम है एग्ज़ाम देना और निकाल करके एक अच्छा टीचर बनना। सिक्स टू टेंथ वालों के लिए देखिए क्या है, उनका भी मार्क्स डेढ़ सौ का ही रहेगा, एक सौ पचास का ही, लेकिन वो बीएड जिस सब्जेक्ट से किए होंगे उससे रहेगा सौ नंबर का, और ये जीके जीएस जो मैंने बोला जीए, वो रहेगा पचास नंबर का। और सरकार जैसे पहले बोला है कि फिफ्टी परसेंट जिनका आ जाएगा उनको क्वालिफाई माना जाएगा, तो सरकार के इस नियम पे नियम पे रहना भी चाहिए। और आप लोग इस सिलेबस को देख लिए अगर, और मेरा मेरे चैनल पे आप नए हैं तो ऐसे ही अप टू डेट वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि मैं जब भी कुछ आपको इन्फॉर्मेशन दूं या किसी टॉपिक को पढ़ाऊं तो सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंचे और आप देख करके इसको अच्छे तरीके से समझ सकें। तो ये रहा सेवेंथ फेज बीपीएससी का सिलेबस। अब कैसे करनी है तैयारी, इसके बारे में अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा।